दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा का सत्र होना है तेरह नवंबर से। हरियाणा विधानसभा का पहला सेशन हालांकि एक दिवसीय हो चुका, जिसके अंदर के विधानसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चयन हुआ, हरियाणा के विधायकों की ओथ हुई, ये सब कुछ तो हो चुका। अब हरियाणा विधानसभा का पहला जो अधिवेशन है, पहला जो सत्र है, वो तेरह नवंबर से होना है। जहां सरकार की तैयारियां पूरी हैं, वहीं विपक्ष अपनी जिम्मेदारी ढंग से निभा सके, अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन ठीक से कर सके, इसके लिए विपक्ष के अंदर भी तैयारियां हैं। और विपक्षी तैयारियों के रूप में जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है वो है विपक्ष के नेता का चयन, Congress विधायक दल के नेता का चयन जो हरियाणा विधानसभा में विपक्ष का नेता होगा। 2014 से 19 के बीच में जब सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनी तो हरियाणा में नेता विपक्ष थे उस समय अभय सिंह चौटाला। इंडियन नेशनल लोकदल सबसे बड़े विपक्षी दल की भूमिका में था और अभय सिंह चौटाला उसके नेता चुने गए थे। तो इस हिसाब से अभय सिंह चौटाला नेता विपक्ष थे। 2019 से और 2024 के बीच में प्रमुख विपक्षी दल बना Congress, इकतीस सीटों के साथ में, इकतीस विधायकों के साथ में। नेता विपक्ष बने भूपेंद्र सिंह हुड्डा। और अब जब 2024 के चुनाव के अंदर Congress को बड़ी उम्मीदें थी कि इस चुनाव में उनकी सरकार बनेगी, जो हो ना सका। हालांकि तमाम Congress के आरोप हैं, तमाम ईवीएम पर, अधिकारियों पर, व्यवस्था पर, भाजपा पर तमाम आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं, लेकिन राजनीति में होता है जो जीता वही सिकंदर। तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई और विपक्ष की भूमिका Congress के पास है, जिसको उस भूमिका का निर्वहन करना है। अगर आप माने तो लोकतंत्र के अंदर जितना महत्वपूर्ण सदन का नेता होता है, सरकार होती है, सरकार का नेता होता है, उतना ही महत्वपूर्ण विपक्ष का नेता, विपक्षी दल और प्रमुख विपक्षी पार्टी जो विपक्ष की बेंचों पर बैठ करके सरकार को कदम कदम पर जगाने का, चेताने का और सरकार की गलत नीतियों का विरोध करने का काम विपक्ष का हुआ करता है। विपक्ष का नेता कौन हो, इसका लेकर के मैंने आपको बताया कि Congress के अंदर किस प्रकार से गंभीर मंथन है कि Congress विधायक दल की बैठक हुई, उस विधायक दल की बैठक के अंदर एक लाइन का प्रस्ताव पारित किया गया कि Congress आला कमान तय करे कि किसको विपक्ष का नेता चुना जाए। विपक्ष के नेता पद के चयन पर, यानी कि Congress के अंदर एक बड़ी जिम्मेदारी किसको दी जाए, इसे लेकर के जो गुटों में Congress बटी हुई है, उस गुटबाजी वाली Congress के अंदर इसको लेकर के भी, यानी कि विपक्ष के नेता के चयन, नेता Congress विधायक दल के चयन को लेकर के पूरा हंगामा कहें या पूरा उसके अंदर कोलाहल है। और Congress आला कमान भी संभवतः नहीं चाहता कि अब इस मौके पर, जबकि सरकार आने की उम्मीद थी और Congress चुनाव हार गई, अब हंसाई को और बढ़ावा दिया जाए।
उम्मीद है कि आने वाले तीन चार दिन के अंदर अंदर हरियाणा के विधायक दल के लिए जो Congress के विधायक दल का नेता होगा उसका नाम तय हो जाएगा, ताकि विधानसभा के अंदर जब कार्रवाई शुरू हो तो विपक्ष का एक नेता जिसके नेतृत्व में विपक्ष के विधायक हों, सुचारू रूप से काम कर सकें। अब बड़ी चर्चाएं हैं कि विपक्ष का नेता कौन हो। तो जो मैं आपको बता रहा था कि पिछली बार जब 31 विधायक थे, विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे। अब सैंतीस विधायक हैं, लेकिन हालांकि इन विधायकों के अंदर बड़ी संख्या में जो समर्थक हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समर्थक हैं, लेकिन माना यह जा रहा है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा का हरियाणा विधानसभा में विपक्ष का नेता यानी कि Congress सीएलपी लीडर बनना बड़ा मुश्किल है। एक तो उन पर जो तोहमत मढ़ी जा रही है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया और भूपेंद्र सिंह हुड्डा को फ्री हैंड दिया गया, लेकिन सरकार नहीं बनी और कहीं ना कहीं जिम्मेदार माना जा रहा है भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को। इस लिहाज से लगभग लगभग ये तय है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा विधानसभा में विपक्ष के नेता अब की बार नहीं होंगे। उनके स्थान पर कोई और चेहरा होगा जिसको विधानसभा के अंदर Congress विधायक दल के नेता के रूप में विपक्ष की बात और विपक्ष की बात को सामने रखने का मौका मिलेगा। तो मैं आपको बताने चला हूं वो तीन प्रमुख नाम जिन पर इस समय चर्चा है, जिन पर चर्चा है कि इनमें से कोई नेता विपक्ष हो सकता है, Congress विधायक दल का नेता सीएलपी लीडर बन सकता है। जो तीन नाम है, आगे बढ़ने से पहले वो तीन नाम आपको बताऊं, एक बात और जरूर बता दें आपको कि भले ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा विधायक दल के नेता ना बन पाए या उनको ना बनाया जा सके, लेकिन ये जरूर तय है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा की अनुशंसा को या भूपेंद्र सिंह हुड्डा को नाराज करना भी Congress आला कमान के लिए इतना आसान नहीं है। इस लिहाज से लगभग लगभग ये भी तय लगता है कि नेता विधायक दल जो बनेगा यानी कि विपक्ष का नेता बनेगा, उसमें कंसेंट जो है भूपेंद्र सिंह हुड्डा की होगी। इस लिहाज से हुड्डा ग्रुप का नेता ही कोई विधानसभा के अंदर विपक्ष का नेता हो सकता है। जो मैं तीन नाम आपको बता रहा हूं जिन पर चर्चा है, उनमें प्रमुख नाम है अशोक अरोड़ा। आपको बताऊंगा उन नेताओं के बारे में, इनका प्रोफाइल क्या है और किस लिहाज से इनका दावा ज़्यादा मजबूत है और किस लिहाज से इनके दावे में कमजोरी आ सकती है। तो एक नाम तो अशोक अरोड़ा का है, थानेसर के विधायक। अभी हाल ही में उन्होंने जो लोकल बॉडी मिनिस्टर थे सुभाष सुधा, उनको चुनाव में हराया विधानसभा चुनाव में। दूसरे नेता है चंद्रप्रकाश आईएएस, उन्होंने आदमपुर के अंदर भव्य बिश्नोई को हराया। और तीसरे नेता हैं चंद्रमोहन बिश्नोई, उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष को इस चुनाव में हराया, ज्ञानचंद गुप्ता को पंचकुला विधानसभा से। इन तीन नामों पर चर्चा है। मैं आपको बताने चलूं, चला हूं कि कौन से नाम पर उसके लिए पॉजिटिव क्या है और उसके लिए नेगेटिव क्या है। तो सबसे पहले जिन नाम की प्रमुखता से चर्चा है, जिस पर ज़्यादा उम्मीदें हैं, वो नाम है अशोक अरोड़ा का।
अशोक अरोड़ा चौथी बार विधायक बने हैं, चार बार विधायक रह चुके हैं। पहली बार जब वो विधायक का चुनाव जीते थे तो वो उस समय थानेसर के अंदर उपचुनाव हुआ था, विधानसभा का उपचुनाव। उन्नीस सौ सत्तासी से इक्यानवे की चौधरी देवीलाल की सरकार हुआ करती थी, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की सरकार, और उस सरकार के दौरान में अशोक अरोड़ा पहली बार उपचुनाव जीत करके विधायक बन के आए थे। और उपचुनाव में विधायक बनने के बाद में अशोक अरोड़ा को उस सरकार के अंदर भी चेयरमैन पद का, का पद मिला था और सरकार के अंदर उनकी बढ़िया तूती बोली थी। अशोक अरोड़ा लगातार चौटाला और देवीलाल परिवार के, ओम प्रकाश चौटाला और चौधरी देवीलाल परिवार के विश्वस्त नेताओं में माने जाते रहे। चार बार वो विधायक बने और चारों बार विधायक बने वो इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर। एक बार विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे, विधानसभा स्पीकर। एक बार हरियाणा के परिवहन मंत्री भी रहे और इसके साथ साथ हरियाणा प्रदेश इंडियन नेशनल लोकदल के वो लंबे समय तक अध्यक्ष रहे। यानी कि वो चौधरी देवीलाल परिवार और ओम प्रकाश चौटाला जी के विश्वास पात्रों में माने जाते थे। 2019 के चुनाव से पहले जब हरियाणा के अंदर इंडियन नेशनल लोकदल दो गुटों में बट गई, जब दो फाड़ हो गई, तो उस दौरान दो हिस्सों में बंटने के बाद में अशोक अरोड़ा पहले इनेलो में ही रहे और विधानसभा चुनाव से ठीक पहले 2019 के चुनाव से ठीक पहले वो इंडियन नेशनल लोकदल छोड़ करके और आ गए थे Congress पार्टी में। 2019 में Congress ने उनको अपना कैंडिडेट बनाया था थानेसर से और बहुत थोड़े से वोटों से वो चुनाव हार गए थे, सुभाष सुधा चुनाव जीते थे। अब पहली बार वो विधायक बने हैं Congress के विधायक के तौर पर। इस चुनाव के अंदर वो चुनाव जीत करके आए। अशोक अरोड़ा के पक्ष में जब आते हैं, अगर संगठन क्षमता की बात आती है तो वो इनेलो के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं। अगर उनकी नॉलेज की बात आती है कि उनका जो चुनावी जो खासकर विधानसभा के अंदर रहने का उनका क्या क्वालिफिकेशन है या कैसी योग्यता है, तो उसके लिहाज से देखें तो वो चौथी बार के विधायक हैं, प्रदेश के अंदर मंत्री भी रहे हैं, इसके साथ साथ विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे हैं, तो अनुभव पूरा है। संगठन की बात आती है तो वो इनेलो के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, संगठन चलाना और संभालना बड़े अच्छे से जानते हैं। अगर उनका कास्ट केमिस्ट्री की बात आती है तो पंजाबी समाज से आते हैं। अशोक अरोड़ा बड़े पंजाबी नेता हैं। भारतीय जनता पार्टी ने मनोहर लाल खट्टर के नाम पर हरियाणा के अंदर 10 साल निकाले, तो इस लिहाज से क्योंकि पंजाबी नेतृत्व भी इस समय पंजाबियों को जरूरत है, उस लिहाज से उस सांचे में अशोक अरोड़ा फिट बैठते हैं। लेकिन अगर अशोक अरोड़ा के लिए कोई नेगेटिव बात जाती है तो फिर ये आ सकती है कि वो परंपरागत कांग्रेसी नहीं है। उन्होंने Congress का जो दामन थामा वो पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान ही Congress में आए थे।
ये केवल एक नेगेटिव बात हो सकती है, बाकी सभी कुछ अशोक अरोड़ा के पक्ष का है। हालाँकि वो स्पष्ट कह रहे हैं कि वो Congress के अंदर एक समर्पित और निष्ठावान कार्यकर्ता के तौर पर कार्य कर रहे हैं, उनकी पार्टी जो ड्यूटी लगाएगी उसको वो पूरा करेंगे। ये अंदाजे बयां होता है नेताओं का, सभी नेता कहा करते हैं। तो पहला नाम अशोक अरोड़ा का, जो विधानसभा के अंदर Congress विधायक दल के नेता हो सकते हैं। दूसरा मैंने आपको नाम बताया था चंद्र प्रकाश आईएएस, चंद्र प्रकाश जांगड़ा। चंद्र प्रकाश जांगड़ा भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रहे हैं आईएएस, कई जिलों के अंदर उपायुक्त रहे, सरकार के अंदर कई पदों पर रहे। आईएएस अधिकारी होते हुए चंद्र प्रकाश पर किसी प्रकार का कोई उनके दामन पर दाग नहीं लगा, किसी प्रकार के कोई उन पर आरोप नहीं रहे। अगर उनका प्रशासनिक क्षमता जांची जाए तो आईएएस अधिकारी होने के नाते उनको हरियाणा का पूरा जो ढांचा कैसा है, हरियाणा के अंदर किस प्रकार से काम होने चाहिए, वो उसको बहुत बेहतरी से जानते हैं। आमजन की समस्याएँ क्या होती हैं, उनका निदान कैसे हो सकता है, बतौर आईएएस अधिकारी वो उसको करते रहे होंगे। अगर बात आ जाती है उनका पॉलिटिकल का, तो फिर राजनीतिक उनका दक्षता आप यूँ समझें कि पहला विधानसभा चुनाव लड़ा उन्होंने और पहले विधानसभा चुनाव के अंदर ही चौधरी भजनलाल के गढ़ को बेंध दिया। चौधरी भजनलाल के गढ़ के अंदर वो चुनाव जीत करके आए, कुलदीप बिश्नोई के बेटे भव्य बिश्नोई को चुनाव हरा करके। इस लिहाज से ये दूसरी दावेदारी मजबूत बनती है। तीसरा, अगर कास्ट केमिस्ट्री बिठाई जाए तो फिर चंद्र प्रकाश आईएएस जो हैं वो बीसी समाज से आते हैं, ओबीसी समाज से, जांगड़ा खाती समाज से आते हैं, और क्योंकि मुख्यमंत्री जो है वो भी बीसी समाज के हैं, नायब सिंह सैनी सैनी समाज से आते हैं, और उनके सामने अगर भारतीय जनता पार्टी की इस काट के ओबीसी बीसी एससी की काट के लिए अगर कहीं Congress कोई प्लान करेगी तो फिर चंद्र प्रकाश उस सांचे में भी फिट बैठ सकते हैं। एससी और बीसी को अगर साधने की बात आएगी तो चंद्र प्रकाश बीसी ओबीसी समाज से आते हैं और उस सांचे में फिट बैठेंगे। ये कई बातें हैं जो पॉजिटिव हैं, लेकिन अगर नेगेटिव की बात आती है तो फिर चंद्र प्रकाश पहला चुनाव लड़े हैं, उनका कोई चुनावी या फिर विधानसभा के अंदर कोई बड़ा अनुभव नहीं है। इस लिहाज से चंद्र प्रकाश के पक्ष और विपक्ष की दो, दो बातें जाती हैं। जो ये दोनों नेता यानी कि अशोक अरोड़ा और चंद्र प्रकाश जहाँ Congress आला कमान के नज़दीक समझे जा सकते हैं, नज़दीक बताने के प्रयास में हैं और नज़दीक हैं भी, लेकिन इसके साथ साथ ही ये पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के भी नज़दीकियों में शामिल हैं दोनों नेता, दोनों विधायक। और मैं तीसरा नाम जो आपको बता रहा था, मैंने बताया था तीसरा नाम है चंद्रमोहन बिश्नोई। चंद्रमोहन बिश्नोई भी चौथी बार विधायक हैं। चंद्रमोहन बिश्नोई के लिए जो पॉजिटिव बात जाएँगी वो चौधरी भजनलाल के बेटे हैं, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री रहे हैं, चार बार विधायक रहे हैं। राजनीतिक उनकी जो दक्षता है और राजनीतिक जो उनका कौशल्य है उसको मापने के लिए या उसकी गहराई नापने के लिए कोई ज़्यादा जद्दोजहद की जरूरत नहीं है।
चंद्रमोहन बिश्नोई, जो मैंने बताया, चौधरी भजनलाल के परिवार से आने के चलते खासकर नॉन जाट समाज के अंदर जो गैर जाट समाज है उसके अंदर अपना पूरा असर भी रखते हैं। बदले हुए परिवेश में जबकि भजनलाल परिवार के अगर राजनीतिक वारिस की बात करें तो केवल चंद्रमोहन रह गए हैं, इसलिए जो फॉलोइंगशिप है चौधरी भजनलाल की उसको भी वो Congress की फेवर में कर सकते हैं। ये कई बातें हैं जो चंद्रमोहन बिश्नोई के पक्ष में जाती हैं। चंद्रमोहन बिश्नोई कुमारी सैलजा के समर्थक कुमारी सैलजा गुट से माने जा रहे हैं, लेकिन जो चंद्रमोहन बिश्नोई के लिए नेगेटिव की बात आ जाती है तो फिर जब अगर चंद्रमोहन बिश्नोई को हरियाणा विधानसभा में विपक्ष का नेता बनाया जाएगा तो फिर उस सब कंडीशन में भारतीय जनता पार्टी एक मुद्दा बना सकती है, क्योंकि अतीत में चंद्रमोहन बिश्नोई पर आपको ध्यान होगा अनुराधा बाली और फिजा और चांद मोहम्मद वाला वो किस्सा, वो कहीं उनकी छवि में आड़े आता है, छवि पर दाग लगाता है। तो ये तीन प्रमुख नेता हैं जिनमें से कोई नेता हरियाणा विधानसभा के अंदर विपक्ष के नेता के तौर पर सामने हो सकता है। मैंने आपको तीन नाम बताए, अशोक अरोड़ा, चंद्रमोहन बिश्नोई और चंद्र प्रकाश आईएएस। आप मान करके चलें कि संभवतः इन तीनों में से कोई नेता हरियाणा विधानसभा के अंदर नेता विपक्ष हो सकता है। मैं आपको बताता चलूं कि नेता विपक्ष को हरियाणा के अंदर जो है वो कैबिनेट रैंक के बराबर सुविधाएं मिलती हैं। सरकार की जो प्रमुख समितियां होती हैं उनमें उनकी हिस्सेदारी होती है। चंडीगढ़ के अंदर निवास मिलता है, सरकारी गाड़ी मिलती है, तमाम जो स्टाफ मिलता है, ये सब कुछ नेता विपक्ष को मिला करता है। तो हमने तीन नाम आपको बताए, अशोक अरोड़ा, चंद्रमोहन बिश्नोई और चंद्र प्रकाश आईएएस। आप हमारी बात से कितना सहमत है? क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा की अब की बार विदाई तय है नेता विपक्ष के पद से? आपको क्या लगता है कि क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट को Congress आला कमान तवज्जो देगा और या फिर वहां पर भी कोई कंजूसी रह जाएगी? और आपको हमने जो तीन नाम बताए, अशोक अरोड़ा, चंद्रमोहन और चंद्र प्रकाश, आपको क्या लगता है क्या इनमें से और या फिर इनके अतिरिक्त कौन नेता हरियाणा विधानसभा में नेता विपक्ष हो सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.